जब इंसान इस संसार में चन्द लेता है तो उसकी जीवन की कहानी में दो केरिटर कॉमन होते हैं एक है हीरो वो मैं हूँ और दूसरा है विलन वो भी मैं ही हूँ मैं अपने आपको हीरो फील करता हूँ लेकिन पूरे गाउवाले मुझे विलन समझते हैं और उसकी एक वज़ा है सरपंच पालमपूर का सरपंच भाईयो और उनकी बेहनों मैं आग में तब कर हालात से फिट कर सभी का दिल जीत कर लाखों खर्च करके इस पोजिशन में पहुचा हूँ लेकिन ये कृष्णा सब पत्यनाश कर रहा है प्रिल के मज़़ूर लोग जब तुमसे पैसे मांगते हैं तब तुम उन्हें मज़़ूरी नहीं देते हो जब से तुमने इस घड़ी को हाथ लगाया है वक्त खराब हो गया तुम्हारे जैसा इंसान यहां रहेगा तो यहां का वक्त कभी नहीं बदलने वाला कितना चाहिए दो हजार यह काम तो 200 का भी नहीं है फिर लूट को रहा है मेरे काम से आप लोग एपी हो की नहीं कौन है कौन है यहां पंचाट में फैसला हो रहा है तेरी मन्मानी नहीं चलेगी एक सर्पन जी तुम भी कुछ बोलो सेनियर होने के नाते हैं इसे कुछ समझ आज की तारीक में हर साल नया इंडिपेंडन से मनाएंगे देट लिख लो ये बात याद रखो करोडो रुपए कमा कर इस काओं में लॉट आऊंगा और सब का गुरूर तोड कर रहोंगा करोडो रुपए कमाना बोल बच्चन जितना असान नहीं है बहुत महनत लगती है महन जीत ही मेरी मंसील है और जीतने के लिए मैं किसी भी चटान से ठक रहूंगा या तो करके दिखाऊंगा या मौत को गले लखा दूँगा तू और डाइज मौत करें है प्रणाम प्यारी आंटी डेली में आपके चरण छूता हूं जिन्दगी भर छूता रहूंगा मैं लेकिन आप मेरा उद्धार कब करेंगी सोचा कि मेरे नसीब में खोट इसलिए मैंने मनी प्लैन लगाया लेकिन वो भी सूक गया वालेट भरने की जगा खाली हो गया राद भर कुत्ते की सिक्योरिटी की ड्यूटी करके सिहत खराब हो गई है आपकी क्रिपा बरसेगी तभी मेरी तश्रीफ में दम आएगा बक्वास बनकर फूल चड़ागा दे हाँ ठीक है गोल्ड बिस्किट की बारिश करो पैसों का तुफान लाओ जमतकार का सुनामी करो एक मिनित अंटी तुनामी का मतलब है करिश्मा दिखाओ बेड़ा पार करने वाला पैसा पैसा सुनिये हाँ जी उधर नहीं यार लुक हियर कौन है मुझे पहचा ना तुझे कैसे भूलू ये क्या आंटी इसे यहां क्यों भेज दिया आप तेरी बार ठीक से सुनती नहीं क्या मांगा पैसा मांगा और आपने खोकट गव लोगों को भीज दिया चिल्ला क्यों राया हां और यहां क्यों आया है नावस्ते इखा जाड़िये को देखा अभी तक जड़ा भी नहीं बदला तू क्यों आया आपर गाव में बहुत मैंनत कर ली लेकिन मामला कुछ जमा पिर भी बात नहीं बनेगी फिल्म में काम मिलेगा नहीं गाओं का काम छोड़ के आगया अब जनाम को महबत और शौरत दोनों चाहिए हम जैसों को यह कुछ नहीं मिलता एक करोड़ जमा किरने के लिए हम जैसों को दो जनम लेने पड़ता है नहीं मेरे बाई यह बच्पन से मैं हनुमान जी का बहुत बड़ा भाग था मुझे अचानक बच्पन की वो दिन याद आ गये तो मैंने एक काम किया पान किलारी लेकर अपने नाक में लगा दी मुझे ऐसी नवटेंगी करना बच्पन से बहुत पसंद है तू जब देखो फ्लेश्बेक में च बनना चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉल करें दो लाख इंवेस्ट करके करोड़ों कमाएं इनके पास नोट्स आपनी की मशीन है क्या पेपर में लिखा है वही मुझे सही रास्ता बताएगा है प्यारे काम पर लगने का वक्त आ अपना बैक भी लेके जाना इस जैर के बार कमाने से पहले नहीं समझ भाऊंगा वाट यह रास्ता मिल गया क्या टनलक्ष्मी अंटी ने तुम पर करेपा दिखा दी हां अब तो हम ड्राइवर बनेंगा पांच मिनिट में अगर तुम काम पर नहीं आए तो तुम्हें जॉब से निकाल दूगा अब तुम्हें जॉब किसे जरूरत है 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 अब मैं करोड रुपय कमाने वाला हो फिर तेरी यहां गुलामी क्यों करूँ अरे प्यारे तिरा यह कनेक्शन ठीक से काम तो करेगा ना कि नहीं करेगा करेगा मतलब तुम्हें विश्वास है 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 सुनिया अब तक आंटी ने कोई रास्ता नहीं द दस करोड यह लादे इदर यह बताओ यह सब तुम चंद में वसूल करोंगे क्या आएसड बैंक नहीं सब को लोन दिया है लिगा लिल लिगल इन्मिस्टिकेशन किये भी नहीं और अब कोई पैसा नहीं लोटा रहा है यह सारी उन्हीं लोगों की लिस्ट है बैंक ने यह तरह फोन दे तुम्हारे चक्कर में मैंने अपनी नौकरी को लात पार दी पता नहीं बॉस क्या बोलेगा काम पी जा रहा है तो और कहां जाओ नमस्ते सर मैं अंजी बोल रहा हूं तेरे तो गंजी के वांदे हो गए थे ना फिर तुने इस गरीब कंपनी में क्यों फो इक और पैक पिएगा अब जब कर वो कौन सा दिन था जब मिले थे हूं उस दिन पर साथ हो रही थी मेरे दोस्तर जब भी कुछ पूछता हूं फ्लेश्बेक में चले जाता है कुछ तर पहले वसुली कर रहा था करोड़ो को माना तो रैश कर रहा था दो लाग में करोड़ अगर बागेन करूंगा तो चार लग देंगे कोई फाइदा नहीं मेरे दंदे में बार्गनिंग नहीं होती है तेरा आइडिया सुना अच्छा लगा लेकिन तू वसली कर पाएगा नाम सुनते ही हाड़टाइक आजाएगा आप हैं कौन सर मेरा नाम है अनाकॉंडा यह भ तो आप बता रहे हो या हमें डरा रहे हो देखो मैं बहुत सही तरीके से धंदा करता हूं मुझे किसी को फसाने का शॉक नहीं है इसलिए लोगों को पहले ही वार्निंग दे देता हूं करोड रुपे कमा कर यह पैसे तुम्हें जरूर लटाओंगा तू ओवर कॉन्फिड की डिगरी हसील की एक जो नहीं लोटाता हूं उसका सामान निकालकर उसे विदेश परेज देता हूं इस काम के लिए कसाई को रखा है तुझे इतनी घबराट क्यू हो रही है ने ने मैं क्यों घबराओं गब रहाएगा तो कुछ निए वह चलता हूं मैं चलता हूं था हम प्रिवे किसे निलना है रे गुड मॉनिंग जा यहां से माजी का रूप माज एसा नहीं लगता इन्हें बात में सेट करता हूं ए बिल्डर लिंगप पागॉड़ा कॉन है यहां वह वहां पर है क्या चाहिए तुझे पैसा चाल अपना रास्ता नाप मुझे यहां आईस्ट बैंक वाले ने भेजाए और खाली हाथ नहीं जाओंगा अच्छा कुछी देर में आप खोदी मुझे पैसा दोगी समझदार पैसा लटाता है मैं क्या क्या रहा हूं बैंक जो लोन देती है उसे इंटरेस के साथ चुकाना समझदारी है करेक्ट सर चेक देंगे यह कैश क्या देडाले से इसकी बातों पर तुम लोग अपना बक्यू पर बात कर रहे हो अरे पैसा लेने आया हूं आपक यह क्या कर रहे हो अरे यह क्या करें तुम नहीं करने के लिए काहो ना मैरे तुनिया उल्टी हो गई है मुझ पर आहम करो यार सारी दुनिया उल्टी नजर आ रही है मुझे तू मुझसे पैसा वसुल करेगा तेरी तो चलो अपना प्ला काम करो आप लोग मुझे चोड़के कहां चारे हो सर पेमेंट अदा करने की स्कीम देता हूं ना सर प्लीज सर आप यहां अकेले नहीं लटक लेकिन जरा तेवर तो देखो चिकन बिर्यानी लाने को बोला तो चिकन डाल के ला खाने के लिए दांत नहीं है मुझे चाहिए चिकन बिर्यानी नक्चड़ी बढ़िया कहीं कि सर आप जो देंगे मैं लेकर चला जाओंगा थोड़ा-धोड़ा करके दीजिए फ्लीज सर लेकिन मुझे छोड़ दीजिए इन शयतानों का दिल नहीं पिखलेगा चिलाना वेस्ट है इससे अच्छा है तुम अपना मुझ बंधी रखो अरे कोशिश जारी रखूंगा तभी तो कोई हल निकलेगा ना दोस्तुमें क्या लगता है मैं चार दिनों से कोशिश नहीं कर कि जाना दोस्त सारे यंव्दू थासियार लेकर खड़े हैं मैं संभालों का दोस्त बर गए जंदी भागो भाई माजी जात गई छोड़ा भाग ना है तुमना कहा हो है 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 इस अगया है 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 का बन सब्सक्रे तुप्रे कर दो सुके डचाल, ऑल भ lassो एंजआ, ब जिल मेरे, ऑाल झाल, यूurar लचाल, प्यूर नचाल वगाऑा बसक्त जो हो नारियों किसरा हीते जो जो, किस तड में मुझे जो, कर दो, कर दो लगे तो लगाओं! लगे लगे! वे लो लगाओं! एट झान दो, जरवाजा पतलतों do पंगरो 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 से! यह लिंगा पागोड़ा शराफ असे वसुल कर रहे था लेकिन तुने अपनी लिमिट क्रॉस कर दी मैं अपनी अवकात में आ गया ना तो सब को भारी पड़ूंगा प्रिपेर हो जा वापस आकर पाई पाई वसुल करूंगा हमारा पैसा लोटाने को जो वक था वह खत्म हो सोच रहा हूं उसकी किड्नी निकालो हूं या आखे निकालो बिल्कुल नमस्ते सर नमस्ते गया तेल लेने इधर आ तुम्हारे दोस्ते तुम्हें गिर्वी रखकर एक लाख रुपहली आ था तेरी आखे बहुत प्यारी हैं पोटो निकाल कर वाट्सव पर भेज़दे ज उसे मैंने पहले ही बताया था अगर नहीं देने की बारी आ गई तो आखे या किड्नी में से एक चीज़ देने ही पड़ेगी अवे क्रिश्णा तुम्हें पैसों के लिए मुझे गिर्वी रखता है तुने क्या मेरी किड्नी को एडली समझके रखा है जो दुनिया में बा बली शेरा सारे के सारे नामी गुंड़े तुझे कच्छा चबा जाएंगे देथ बोड़ी को गाउन ले जाने का इंतिजाम कर ले तुम जरह रुको में समझा रहा हो ना बेवगुफ यह करोड़पती वही बनता है जिसके किसमत में लिखा होता है हम जैसे लोगों के हाला इंसान को उचाई पर पहुंचने के लिए चटान से टकराना पड़ता है सीधे के साथ सीधा और टेड़े के साथ टेड़ा आखरी तम तक कोशी चारी रखोंगा चाहे जितनी भी मुश्किल आया मैं सामना करूगा मैं करोड़पती बनूगा उसके लिए मैं कुछ भी करने हुआ है मेरा नाम लेके क्यों चिला रहा है तो मैं बात में बताता हूँ मैं पैसे निकाल मैंने तुन्हें का पैसे लिए यू लोन तूने लिया वो तो निया प्टे घैरी गल्फ्रेंट चुगाएगी किसी को अपने आद्मियों पर हाथ उठा दे फर्स टाइम देख रहा है नहीं मेरे बाप ने लिया था बाई शद्रेंच की चाल जलेगा तो चेकेंड मेट कर दो है तू पैसा देगाया नहीं भाई मुझे उधारी देदो और ना मार जाओंगा भाई पूरे पैसे देदो किन के दे इसका शोही खत्म कर देता हूं रुक जा वो क्यों इस बिस्निस की मेरी ये पहली कमाई है तो मैं किसी तरह का रिस्ट नहीं ले सकता चल गेंड तोड़ी है ना भाई बागल कुट्टे को गोली मारा जाता है और शिकारी कुट्टे के लिए जाल बिछाई जाती है सवामी आपकी दया से बोनी हो गई हमेशा इसी तरह से मुझ पर अपनी क्रीपा बरसाइए क्या ख्याल है मुझे दुबारा शिकायत का प्लीज मौका मन दीजिए थैंक्स सवामी अगर जॉब चाहिए तो इस एड्रस पे आ जाना पर मैं आपका जॉब क्यों करूं सर अल् अल्टी आज से आप मेरी मा बिन गई हमारा रिष्टा क्लोस होगे हमा बेटे का प्रणाम को बूद रो यह तो सरे फांच लाग अरे आण्टी ने बिजवा है ना करोड़ तक पांशने में टाइम नहीं लेगा तो काम कर लेगा यह करने वाला है यह आप करने वाले मैं जूब ऑफर किया है श्री साइलम के लोगों से तुने वसूली कैसे की यार अपने हिसाब से नहीं कोई शहर का फाप है श्री साइलम इस शहर में कोई भी काम करने के लिए उससे परमिशन लेनी पड़ती है यार जामते हो लेन्ड माफिया के लोगों को मार कर वो उनकी जगे हथिया लेता है और कोई सबूत नहीं चुड़ता है हर प्रोपटी पर उसका नाम और हिस्सा होता है वो भी पूरे लीगल तरीके से शोरत के मामले में वो बिल गेट का भी बाप है इस शहर की पूलिस भी उसके साथ है पूलिस इसके लिए खबरी का काम करती है और ये दुश्मनों का गेम बजाता है सेंट्रल पाइलांस प्रिष्टर जगदीश राओ उसका बैकपून है सारा प्लैक मनी इसी के जरिये मार्केट में गुमता है फिर वाइट होकर जगदीश के अकाउंट में जमा हो जाता है जगदीश राओ का ये राइट हैंड है इस सिटी का भाई उसके पीछे चलती है उसके खुद की फौज इस अ किलिंग मशीन तो गलती से भी इस एड्रेस पर पहुँच गया तो मौत पकी एक ना एक दिन तो ये मौत आनी है उसकी बायोग्राफी चेक करने के बाद ये उसके ग्रूप में शामिल हो रहा हूँ एक बार उसके ग्रूप में चला गया तो सभी लोग मुझसे डरेंगे अब सबसे वसुल करूँगा करोडो रूप है करोडो कमाने का ये कैसा जुनून है जो ये मौत से भी नहीं डर रहा पता है जो कहता हूँ वो करके दिखाता हूँ अब बस खेल देखो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह कि थैंक्स बहुत कुपसूरा था तुम तो क्या तुम्हें अइसास करने के लिए बोला बहुत हो नहीं तारीफ की है और लोग क्या देखकर तारीफ करते हैं पता नहीं पर मुझे तुम्हारी आखे पसंद आई सॉरी बॉइफ्रेंट के साथी रहो ए वन मिनिट्ट देखो मुझे फॉलो मत करना और टॉर्चर करने की भी मत सोचना क्योंकि मैं एक परिंदा हूं गो जिसके बार में बताया था यही है वो ओवर स्मार्ट अरे यार कितना हैंसम है ये शाहिद तुझे ही कोई गलत है में हुई है क्या चिस्म के नुमाईश हो रही है दुबारा तुसे बात करने आ रहा है बेटर आज सी टिंद का अभी अंदर सिगरेट हाथ में लेकर तुम ही मिली थी नो हाँ तुम नहीं जलाई थी तो क्या अंदर धुआ इतना था कि मैं ठीक से देखी नहीं पाया स्मोकिंग जोन में लाइट थोड़ी बढ़ाओ यार अभी अच्छा कासा मौका छूट जाता ना मेरे हाथ से अरे बाप्रे इस खूबसूरत नगीने को उपर वाले ने कहां छुपा के रखा था क्या बताओ जैमन बहुत गजब हो अरे बाप्रे बाप्रे तुम मेरा मिल गया यार मुझसे कोई भूल हो गई हो तो मुझे माफ कर दीजीगा तेली यह फोन है बे फोन में टेंबल का फूटो इतना प्यारा फोन किसका है तेरी फोने वाली भावी का लड़की पसंद आये तो उसका नंबर लेते हैं फोन नहीं उठा लेते हैं टॉइंग मैं कुछ बोल नहीं सकता क्या बोल लेकिन भावी की नहीं से बोलना बेवकुफु को कुछ भी समझाना मुश्किल है यह बड़ा समझदार मेरी डालिंग का मैं ही फर्स्ट लवर हूँ अहां बार का क्लेक्शन आया क्या आने वाला बाई कोई नाटक करे तो बताना है पाने वाला पहली बार देखा है थैंक्स भाई उस दिन खुन निकाल रहा तो आज मिठाई खिला रहा है ठीक ठीक भाई तेरा पैसा तो दे चुगां अब क्यों आया है वीट भाई आपकी वज़े से मुझे जॉब बिल गई मेरी लाइफ मस्स गुजर रही है जैसी आपक कॉंप्रोमाइज करने क्या फायदा है जा बड़े भाई हो खिला जा भाई सुईट लीजिए ना कि सुईट को वेस्ट करने से टेस्ट नहीं पता चलता खाना पड़ता है मैं भी ऐसा ही हूँ अगर फ्रेंडशिप करने के ठान दी तो पीछे नहीं आड़ता क्या बात है क्रिष्णा जॉब चाहिए तो जॉइन कर लो सुईट लीजिया भाई हाँ आप शेहर के किंग है इसलिए आपको सब भाई कहते हैं मैं आपको पहचान नहीं पाया इसलिए टच किया सौरिया अपने बारे में बताओ मैं तो परिंदा हूँ भाई अब तक था आप जो बोलेंगे मैं वो करने को तेयान हूँ सुन सिनू हाँ बाई राम नाराण को जरा जल्दी बुला ना ओके बाई चलो चलते हैं कहां भाई जैसी हो जान ए मोटे दो घंटे पहले बात हुए थी तब जैसी थी अब भी वैसी हूँ मुझे लगा था तो एक बहुत अच्छा इंसान है इसलिए मैंने शारे के लिए हाँ कहा था लेकिंद तेरे कनेक्शन श्री सेलम जैसे गुंडे से हैं अरे डार्लेंग वो मेरा चड़ी दोस्त है मेरा नाम लेते ही उसकी किकी बन जाती है सुमारा भी उससे इंट्रोड़ करवाई देता हूं अरे श्री सेलम भाई आए कम कम क्या बात है दिन परती दिन तोंद बढ़ती जा रही है अच्छा ये बताओ मेरा ओफिस कैसा लगा तुम्हारा ओफिस तो एकदम मस्त है तुम कैसे हो अरे यार दिख नहीं रहे क्या बाड़ी एकदम गुरिल्ला जैसी हो गई है तुम्हारा लिए शराब शेवाब साथ में कबाब मस्त मिरियानी सब कुछ सैयार किया है अपनी दावाद तो ऐसी है कि दुनिया देकर परिशान हो जाए अपने दोस्तों का ऐसा वेलकुम करना हो कि है बड़े भाई कौन है यह नया चोकरा नया लड़का है बड कुछ दोस्त यहां आने वाले है एक छोटी सी मीटिंग है बड़े भाई यह ओफिस तुम्हारा ही है जितना वक्चा यह लेलो जो करना है करो अब ठीक है अच्छा बड़े भाई तुम्हारे सेलिब्रेटी फ्रेंड आ गए उनसे मेरा इंट्रोड़क्शन करवादो सेल्फी लेलूंगा मेरे काम होने तक इंतजार करो फेर इने तुम्हें ही सौप कर जाऊंगा मैं क्या बात है राम नारायन तुम लोग जाओ मुझे इससे बात करनी है कल तक तुम मेरे साथ काम करता था आज तुपैसों के लिए पुलिस का इंफार्मर बन गया वैसा भेका तो कानून ने भी अपना मोख हो दिया बात्रूम का है वहां उसकोने में बात्रूम ले जा रहे हैं बहाई कोई और शौक तो नहीं पालते हैं वो लोग बात्रूम में क्यों गए अरे यार तु इशारे नहीं समझता क्या एक उंगली दिखाना मतलब सीधा काम है दो उंगली दिखाना मतलब दो नंबरी काम है आजा माफ कर तो बाई किसे गलती होगी भाई अरे रे रे भूल गया मैंने इंट्रोड़क्शन तो करवाई ही नहीं रगु भाई राम नारायन राम नारायन रगु भाई अब इसके क्या फायदा फ्रेंशिप करनी थी ना सेल्फी लेकर फेस्बूक पर डाल दो लाश के साथ सिल्फी लूंगा क्या जिन्दा वही रहता है जो हमारे साथ वाफदार है जिसने भी इस लकीर को लागनी के कोशिश की उसी वक्त उसके लाइफ लाइफ लाइन कट अरे मेरे भाई ये डिलीट साफ्ट्वेर कंपणी मने लोगों को डिलीट करने के लिए नह जाना खाले पहली बार देखाना भाई इसलिए घबरा गया होगा इसको हस्पिटल ले आप है ऐसा क्या देख लिया जो हॉस्पिटल पहुंच गया मैंने मर्डर होते हुए देखाया अनकुंड़ा श्री साइलम के हां मडर ही देखने को मिलेगा ना कि कोई आइटम नंबर हलो डॉक्टर यह क्या है आइटम का नाम लेते ही तेरी आइटम सामने आ गई यह अब तक कहां थी प्रॉब्लम क्या है सपनों में दिल से दिल का कनेक्शन नहीं हो पा रहा था लाइव देखा तो वाव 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 तीर दिल के आर पार हो गया है है प्रॉब्लम क्या है ख तुम पढ़ जाओगी है यकीन हो जा तो कुछ भी करूँगा नाम देख रहा हूँ पार्वती और कुछ पुछना है पारो मैं गुडडे तुम केरला से यहां क्यों आयो किसे ने भगा दिया गया यह जानते हो क्या है लिमिक से ज्यादा दिया तो जान जली जाएगी बहुतर है तुम अपनी लिमिक पार मत करो तुमने मेरा फोन चुराय एंग्री बर्ड लगती है प्रिया फोन देना जड़ा एक बार मेरा फोन मुझे मिल जाए फिर इसे दिखाती हूं तुझे पुरानी बात बताओ जब मैं छोटा था तो इसी हास्पिटल में बास करना कहां जा रहा है सीदा जास कबसे कोई फोन लगा रहा है अब तक इसमे हुआ है कि यारे फोन चोरी किया तुने और बशने के लिए मुझे यार बना रहा है चोर कह रहा है तू मुझे सार अब सुनो आजकल फोन चोरों की तादाद बढ़ गई यह बद के रहना सुनो सिस्टर मोबाइल के बदले इनकी किड्नी आखे लेलो फाइदे में रहोगी रेट बता हो जारा तीन लाग रुपे मिलेंगे यह इंजेक्शन घुसेड़ दिया तो यह अपने आप मर जागा डॉक्टर यह धर्दी पे बोज है जिन्दा रहके किसी काम नहीं आने वाला है और ना यह किसी का बलाग करने वाला है इसकी शकल भी देखिए बिलकुल राउ जो करो करें लिए तुम नहीं चॉरी की यार मैंने तुने मिझे चॉर के बनाया वारना मेरी गल्फ्रेंट कैसे मिलती यह तुम मेरी वाट लगाएगा मुझ पर चॉर का लेबल लगने कोई बड़ा का में क्या है बोलना एक देखे कोई अच्छी नौकरे ढूंड चल जा नहीं जाओंगा कहा नहीं जाओंगा फोन लाया थेंक्स यार सत्या मिल गई मेरी स्वीड़ार बाई यार यह फुन दोने कब बड़ाया बच्पन की बात है जब मैं चट्धी में इसे प्यार नहीं करोंगी प्यार करते नहीं हो जाता है कि अब कर दो मेरी अधिक कब से हो गए मैं अधिकवार तुम्हें जो चाहिये था वह देने के लिए तुम्हें कहां से बिला वो चोर चाय-पानी के पैसों के लिए चोर बाजर में यह फोन बेच रहा था उससे छीन इसलिए यहां आया डिनर पे चले हसी मतलब हसी है चाइनीज और यहां तो फिर तुम्हें चाइना ले जाता क्या है सच में तुम्हें गुंडे हो क्या वो मेरा प्रोफेशन नहीं है जैनेमन मेरी ज़रूरत है करोड़ों रूपे कमाकर अपना बिजनिस डानली के लिए फिलहाल मैं यह काम कर रहा हूं प्यार से मांगो तो गुंडे बहुत मारते हैं इसलिए यह सब करना पड़ता है अब यह कि बताओ यह ब्रैंडेड फोन है लेकिं तुम्हारे किसी काम का नहीं आरे कम से कम सुबा सुबा उटके गुड मॉनी का मैसेज चाहिए वो नहीं तो कम से कम रात को गुड़नेट का मैसेज तो अपनी जवानी को तुम दिकार में इस तरह वेस्ट क्यों कर रही हो तुमने मेरा फोन चेक किया तुम दिखने में तो डीसेंट लगते हो पर अंदर से बदमाश हो क्यों तुम नहीं हो क्या हाद रिंग पीकर डॉक्टर का जॉब करती हो वैसे कौनसी वाली पसंद है सचका हूं तो मुझे पीना बिलकुल नहीं पसंद मेरी पोस्ट के हिसाब से पसंद जॉब, दो लाग सालरी और लक्शुरी लाइफ यहीं चाहती हूं तुम्हें मैं एक और बाल बताओं मैं दुबई जाने तक किसी से प्यार नहीं करोंगी वहां जाकर किसी अच्छे डॉक्टर से शादी करके सचल हो जाओंगी यह बताओ करोड रुपया कमा कर तो यह सारे बरतन उल्टा पूल्टा करके हाई मर गया हाई मर गया कहकर नाचता रहता एक बात गांट पान लो तोस्ती हो या यारी हो हर बात की हद होनी चाहिए हर रिलेशन की अपनी एक लिमिटेशन होती है अच्छा रिलेशन है लिमिटेशन है हर बात के पीछे ओवर लगता है मेरा एमोशिन ही से समझ में रहा है सच में तुम्हें गुंदे हो सुनो मेडम, हर एक्षन के पिछे एक रीक्षन जरूर होता है तुम बहुत लखी हो बिन मांगे तुम्हें तीन बार किस मिल गई वैसे आज का दिन याद रखना अभी जारी हो लेकिन एक दिन वापस लोटकर जरूर आओगी हेलो गनी भाई, गुड मॉर्निंग तु कहां गाए अब थारे क्रिश्चन इसे सब लोग याँ ढूड रहे हैं और इसे कोई फारक ही नहीं पड़ता जब इसे फार्स टाइम देख गा था तब ही समाज गाता बहुत चाहलो चीज है सुन सीनू जे बै क्रिश्चन का पता चला भाई, मैं आ गया भाई घुड मॉर्निंग घुड मॉर्निंग सीनू जे बै रसूल मेकैनिक के वरक्शॉप पे जो सिर्फ धम की दिनी माल देता है तो कैश लेकर आणा और कुछ नहीं जाओ ठेक अबे ये जरा रूप मालिक में क्या बोला तुमें एक काम दिया है मुझे एक काम दिया है तुमारा काम पुरा होने के बद मेरा काम करने के लिए बोला सब कह रहा है चलो भाई से पूछ लेते हैं भरोसा है तु थोड़े जुड़ बोलेगा चल अब अब दकान पीछे बैट जा मैं अभी चलूँ क्या बैट चल तेरे साथ ही बैटता हूँ चल आजा शाना मतमन जल्दे मता मालका है नहीं मालूं हम लोग श्री साइलम के आदमी है दो दिनों से सुरत नहीं देखे तुम्हारी पता है मेरे दिल पे क्या गुजर रही है फोन इसली उठाया था कि तुम्हें फिर से समझा सकूँ मैं दुबई जाने तक किसी से प्यार नहीं करूँगी बता था ना दुमें मेरी बात सुनते ही तुम अपना प्लान बदल दोगी मेरा प्लान बदलने का सवाल ही नहीं पैदा होता क्योंकि मैं प्यार करूँगी ही नहीं इस साइलम क्यादने हो तो क्या हुआ माले आने ही है जब बोल दो यह कोई जगा है गर्फ्रेंड से बात करने की जैनेमन दो मिनिट जड़ा होड़ करना ओके इस से बता दे माल कहा है मैं तुझे पांच मेट देता हूँ इसके बाद जो होगा उसके जिम्मेदार तुम खोद होगे इतनी बार कहा हमें कुछ नहीं मालूम है वहां है वहां रखा है माल बाई माल मिल गया है बोलो जैनेमन तुम क्या कर रहे हो तुम क्या कर रही हो एक पेशन को मैं स्टिचस लगा रही हूँ एक और भेच रहा हूँ तुम्हारे पस मास्ट बिजनिस है मैं ठोकता रहूँगा तुम टाके लगाती रहोगी क्या गेति वह जल्दी बोलो इस काम में मेरा कमिशन कितना रहेगा चलो चलो जो जो इसे बोलेए अफसल के मेंटर साल हो गया है अच्छा वह हमेशा के सपोट पर भाई अपने साथ मुझे हमेशा आगे बिठाते अपना अगला शिकार करीम भाई तुम मेरा एक काम करोगे क्या काम में बोलो पासपोर्ट प्रॉब्लम है केरला के अड्रेस पर यहां का पासपोर्ट नहीं बनेगा तुम जर अपना इंफ्लेंस लगाओ ना तुमने हुकम किया काम हो जाएगा ना होगो यह रुख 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 नीर भोला था पीछ ले रहे है है ले-ले-ले-ले में फिर से होल्ड करना पांच मिनिट मैं आथा हूं है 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 में द्र met , , , , , , भ起來 आज़ और आज जो कि दो को कि अटनू है भाईयों भेनों और मामों पैसा वसुल करने वाले कृष्णा का तुम्हें फिर से नमस्कार आखरी मौका देता हूं पैसा चुकाती जिए इसमें इतनी हिम्मत है यहां से पैसा एक बार यह यहां से बचकर निकल गया था लेकिन इस पान ही चाह पाएगा चानों तरफ से घे रिंगा रिंगा रोजेज शब के कार्टून नोजेज अल फैल डाउन पहले कॉन दूल चाटेगा भै कि अब तक उसे मारा नहीं है अरे तुम तो हमारे घड़ के महमान हो चिकन बिर्यानी खाओगे मेचा बढ़ बढ़ी खिलाडी तुम्हें तो आसकर अवर्ड मिलना चाहिए रहे चाको बुढिया के करदन पर और तुचिला रहे पैसा निकाल अरे जल्दी देना भाई पांसो रुपे कम है जोड़ कोई बात नहीं होट मार दिया अब रुक्यों गए इसमें पांसो कम है अब जो है ले जा कैसे ले जाओंगा पांसो का वेल्यू क्या जानता है न तू मैं जानता हूं भाई अरे दोस्त तो अभी तक यहीं पर है हनीमून मनाने थोड़ी आ जो पांसो कम पढ़ रहे है ना बेटा वो में देती हूं है है यह हो गया पांसो दोस्त भाई भाई काम बन गया है यह उपकी सबसे बरबर है अब गधे तुझे शायद पता निए कि आज कल में किसके साथ काम कर रहा हूं और कौन है मेरा बोस श्री सेलम यह कृष्णा उन अब तक जो कुछ भी हुआ अगर वो तुम्हें कम लग रहा है तो बाहर मेरी गैंग खड़ी है यह लिगपपा गोड़ा छोटे से भीड या बड़े से भीड लेकिन मुझ जैसे छिछोरे से कभी मत भीड हर किसी को मैं एक ही बार समझाता हूं तो बारा माका नहीं देता ह भाई मुझे तुम पर बहुत पक ना भाई यहीं तो मरदान गिया है अब मैं चलता हूं कोई बात नहीं दोस्त अरे कितनी दे लगा दे भाई खड़े पैर दर्द कर रहे हैं समझता हूं भाई तुम लोगों को पार्टी करने के लिए पार्टी ने पैसा दिया हुआ हुआ है अब दो था कि अब हुआ है कि मुझे मानेगा तुम तो क्या तेरे बाप को भी मारूंगा फिद्नैपिंग रंगदारी से पूरे शहर को धैशत में रखने वाले एक खतरनाक माफिया कैजर को मार कर इंस्पेक्टर डिसिल्वा ने यह दिखा दिया कि पुलिस पार क्या है पुलिस डिपार्टमेंट पुलिटिकल लोगों के हाथों की कटपुटली है सिक्योरिटी के नाम पर रिकवरी का एक नया धंदा शुरू हो चुका है सर यहां पर मैं बड़ी उम्मीद लेकर आया हूँ यह तो तुम जानते ही हो उससे 30 करोड़ वसूलने से पहले ही तुमने उसका एंकाउंटर कर दिया क्यों उसके दहशत बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी सर मैंने तो बस एक पुलिस आफिसर का फर्ज ने भाया है बहुत अच्छा किया नेक्स्ट कौन श्री सैलम वो नहीं मिलेगा सर और ये बात आपको भी पता है वो अपने काम का कोई सुबूत नहीं छोड़ता मानी ट्रंजेक्शन भी वो बहुत सीक्रेट तरीके से करता है मझे चहाँ तक पता है उसके पीछे जगदिश राओ जैसे बड़ी हस्ती का हाथ है कमिशनर से बड़ी किसकी पोस्ट है वक्त आने पर सबको समाल लेते हैं खेर मेरी बेटी अमेरिका में एक हॉस्पिटल बना रही है सो करोड भेजने का मैंने प्रॉमिस किया उससे अपनी बेटी से किया हुआ प्रॉमिस मुझे पूरा करना है समझ गए ना 20 डेस का टाइम दीजेगा सर्व 20 डेस टाइम परसो मैंने टीवी पर एक डॉकुमेंट्री देखी यहां बहुत सारे क्रिमिनल्स हैं जो सेटेल्मेंट करना चाहते हैं हम उनसे करोणों ले सकते हैं तुम टेंथ में फरस्ट आय थे आईपेस में गोल्ड मेडलिस्ट हो सुना रणिंग में भी बहुत तेज हो इसके बावजूद मेरे सौ करोड़े कठा करने के लिए तुम्हें 20 दिन चाहिए तुम जैसे स्लो काम करने वाले पुलिस ऑफिसर पर लानत है थू मुझे सिर्फ अपने काम से मतलब है बाकी दुनिया चाहे भाड़ में वो काम चाहे तुम करो या फिर कोई चप्रासी मैंने तुम्हें ट्रागेट दे दी है कैसे करोगे तुम जानो जाओ एए सल्यूट करना भूल गया सुरी सर सुना तुने समझा की नहीं समझ गया सर क्या समझा तुने कैसर को तयार भी उन्हें लोगों ने किया और मारा भी इसलिए कहता हो तु जल्दी नहीं समझता तुने कहा था डिसिल्वा के साथ तेरा बहुत अच्छा रिष्टा है लेकिन वो डिसिल्वा कभी तेरे काम आएगा इस गलत फैमी में मत रहना क्योंकि उसे सिर्फ फैदे से मतलब है हाँ अब समझ में आया कोई भी इंसान जब पावर में रहता है तो अपनी आवकात दिखाता ही दिखाता है जैसे मैं तेरे पीछे खड़ा हूँ वैसे ही उसके पीछे कमिश्णर खड़ा है मुझे विश्वा से तु पूरी बात समझ गया होगा नेक्स्ट मंत में बहुत बड़ी डील होने वाली है सौदा दो हजर करोड का और प्रॉफिट दो सो करोड का और इस काम के लिए मुझे एक बकरे की जरूरत है है तो ठीक नहीं तो तयार कर ले एक बकरा है मेरे पास नाम है क्रिष्णा क्रिष्णा देल कितनी बड़ी है ये तुझे पता है न वो जानता था कि मैं क्राइम की दुनिया का किंग हो फिर भी उसने बहुत करारा जवाब दिया है आप समझ गए ना चोटी सी चीटी भी कभी कभी हाथी को नाचना चाहती है उसे कमजोर नहीं समझना चाहिए दो-चार दिन में डील होने वाली है तु अपना काम शुरू कर दे करता हूं सर अरसुन जी सर किसी भी इंसान से कोई जोर जबर्दस्ती नहीं हर काम समझ कर करना है देर से ट्यूब लाइट चली अब जा थैंक यू सर नमस्ते बैट जा ए चकरी पेपर दे इसे ये लो पेपर साइन करो कुछ खास नहीं है वर्ल्ड बाइंट से लोन लेना है गैरेंटर मैं तुम्हें बना रहा हूं इसलिए हाँ ठीक है भाई भाई यहां तो गोवा लिखा हुआ है भाई अब क्या है मैं फोटो दूगा तो वो गोवा जाएगा फिर विधेज याएगा उसके बाद सभी लोग देखेंगे क्या भाई थोड़ा फेस वाश तो करके आ जाओं प्लीज भाई भाई सब वाश्रूम का है उदर है फेस वाश ग्लो ग्लो अब लीजिए ए चक्री फोटो ले लेड़ी ओके ले लो करोड़ों की करोड़ों के लिए सब कुछ मतलब आपके लिए जान भी आजीर है केस डिटेक्शन ना यू के लिए बाहर बैठो चीके भाई यह क्या है बाई सीनु भाई को पचार कर तुम आगे निकलते जा रहा हो सीनियर की थोड़ी तो हिज़्जत करो शेयर के नामी किरा गुंडों का आजकल एंगाउंटर हो रहा है ऐसा भाई ने बोला है नियूज चैनल में भी यह हेडलाइन है ए सीनु कुछ दिनों के लिए सारे गैंग को स्लीप मोड में रखो ठीक है बाई जानते हूं स्लीप मोड क्या होता है जानता हूं क्या है किसी के हाथ में गदनी क कुछ भी करें उस पर रियक्त नहीं करना है अच्छी बात है भूला नहीं जाओ मुझस से आगे जाने की कोशिश करने वाला उपर चला जाता है है मेरे पारो डारलिंग बहुत दिनों से बात नहीं हुए है एलो पासपूर्ट का काम हुआ पहले लाइन में सवाल पूछ लिया टॉमैंटिक मोड में इंसान हमेशा नहीं रह सकता आरो माइग डे काम की बात भी मैं रोमैंटिक स्टाइल में ही करता हूं अब बस करो तुम्हें बात करने का मौका देते ही तुम रोमैंटिक हो जाते हो मुझे ऐसी बातों में कोई दिल्चस्पी नहीं सुनो डालिंग अभी हमने आर्गुमेंट्स बहुत कर लिए अब काम की बाद डिसकस करने हैं जरा सा कॉप्रेट करो ओके फोन पहले की रहो मुझे साइड लाइन कर दिया है सेनो मैं हूं सेनो आज के बाद से सेटलमेंट सिर मेरे दाम से होना चाहिए तो हम ऐसे कोई नहीं पचेगा गाइंग के स्लीप मोट में रहने तेख हम जो कुछ भी करें उसे पता नहीं चलेगा मैं भी देखता हूं कॉर मुझे मात देता है हर तरफ खुश्पु पड़ी अच्छी लग रही है खुलों का गुलतस्ता ही जब मेरे घर पे चलके आया है तो मेरा कमरा आटोमेटिक खुश्पुदार हो जाएगा हसी आज भी जबरदस्ती किस करोगी क्या तुम्हारे दिल को चोट पहुँची गया तुम्हें बहुत बुरा लगा था क्या उस दिन की किस से तुम्हें जरा सी भी तकलिफ होई तो फिर जबरदस्ती कहां होई मतलब तुम्हारी आखों में मुझे अजीव सी कशिश नजर आई मेरी आखों को बड़ी अच्छी तरह से पढ़ लेती है मैं भी जरा तुम्हारे निगाहों को पढ़ लूँ पनाइएपी तुम मेरे संझ चलो 143 143 कहना है मुझे तुमको है बेबी, है बेबी, तुम मेरे संग चलो 143, 143, कहना है मझे तुम को क्या है सुझी देहना, मैं जानू तेरी सारी बातें दिन होया डेना करता है बश्य रारती, हारे हाय अलाला सताए मुझे आते जाते क्या करो, सुझे ना मझे है बेबी, है बेबी, तुम मेरे संग चलो 143, 143, कहना है मझे तुम को नजर न लग जाए इस दुनिया की तुझको सबसे है प्यारी तुम जो तुझे आने की सिवा कुछ और प्यारी तेरी खुश्बु है जाकत सोते मेरे हर पल में तु ही तु है दिन होया देदा करता है बश्चर आरती हारे है अला शताए मझे आती जाती क्या करो सुझे ना बच्छो तुम अब सेरी ही आखों मेरे हो गया आ सब को भूला कि तु मेरे संग जुम और तेरे में सी ना होगी कभी कोई ये ना कहूं सदा हर अब से यही दुआ मांगू कि हम ना हो कभी जुदा तिल है ने खागू तो हम अब जच को ही जाए तुछ को चलबारू तुचेली दूडे मेरी बारे खाइब जुदा जुदा बारे अब जुदा आप जुदा बारे अच्छानक से आ गई खिर मत करो अरे आप लुग दर्वाजा नहीं कर सकते क्या नौक कर रहे हैं पिछले आदे घंटे से नौक कर रहे हैं डीटेल्स बताओ मैडम जी डीटेल ना पूछने का क्या लोगे बताओ आप चातें को डिस्टम न करें तो दो हरी पत्ति देदो अभी बेफी कर रहो दर्वाजा बं आप चाती जीटें बेरे साथ इसने बड़ी नंगारामी उसने खुद अपनी मात को दावती है उसीनू को इतना उचाना मैं ने दिया और उसने मेरे साथ इसनी बड़ी घदारी की उसकी नमकरामी सब एसमें इनला आप नमकराम थाए ऑई आप थार्फ आप आप थाए सीनु को बाहर से कस्टमर दिलाने वाले चम चाहेंगे एडवांस के साथ इंकुत्तों को या खसीट के लाया हूँ अभी जाओ मेरे साथ नमक घरामी करने वाला वो सीनु मुझे चाहिए मैं तुम लोगों को उसे मेरे पास जिन्दा पकड कर लाना है मुझे उससे बात करनी है क्या बात करनी है बॉल मेरे कस्टमर को माल बेच कर तू कहां गायब हो गया मैं कहीं नहीं गया था इतना बड़ा दोगा करनी के तुछ में हिम्मत कहां से आई अपनी हिम्मत है भाई आप एक जटके में इस गन के गोली तेरी खोपड़ी क्यार पार कर दूगा पूलेट के खेल में तुभी नहीं मैं भी मारे बात कर रहा हूं ना बैच जो कोई गोली नहीं चलाएगा कि जी सर तारे कागजाद को भी जवा दिया सर क्रिश्छना पर तुने नज़र रखी है नज़र रखी है जी सर्ट यह जीवा पर है ना बिल्कुल जजरा चोकन ना रहे वर कबतक पहुंचेगा। से कुछ काम है कब तक पउंचेगा तु तु मुझे जाने देगा तुझ में डिपेंड करता है आदे गंटे में पहुच रहा हूँ सर ठीक है जल्दी आ तेरी प्रोब्लम क्या है क्या चाहिए तुझे पैसे चाहिए हर महिने तो लेता है हमारे दंपे करोडों कमाते हो लेकिन हमें क्या देते हो तो हम पचास हजार अने लंबानी लाखों करोड कमाता है अपने वर्कर को बराबर का हिस्सा देता है क्या आउकात बनानी पड़ती है तेरी है तेरी है क्या मैंने आज तक कितनों को मारा फर्क नहीं पढ़ा तुझे भी मारूगा मुझे फर्क नहीं पड़ेगा अपे भाई को समकी देगा तो तुझे मारा लोगा भाई आखे मन करो अभी इसको माराता हूँ मैं एक क्रिष्णा फागलबन बंद कर अपनी कर देख सिनू तुझे पैसा चाहिए ला कितना चाहिए बोल मैं देने को तैयार हो अरे क्या सेटल्मेंट करे हो भाई मैं इसे आभी देखता हूँ आप सिरिफ हाँ भोलो भाई अभी इसकी लाज गिरा दूगा आपके सामने तेर चालो हो गया तैरा चुप देख सिनू एक करोण दो करोण फाइनल तीन करोण एक गणेश पैसा लेकर हाँ आँ माइश पैसा हमेशा से मुझे तेरे नियत पर शक था लेकिन कभी बोला नहीं अब जा जल्दी करो चलो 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 जिसने तुझे गन चलाना सिखाया है, उसके लिए तु सिगरेट नहीं जलाएगा जलाएगा या नहीं? आज तक यही काम करते हैं, विकर अब समय बदल गया है भाई बॉस है बे इस लाइन में जिसके हाथ में गन है, वही बॉस है भाई पर कॉण बहुं, बिना गन के भी बॉस में गिरूगा जाएज जिने का कोई हग्र रही है हक्म करते इसे भूल गया के भाई ने क्या का है? स्लीप मोड किसी को मार रही सकते है सारी भाइ भूल गया था हम कहीं पे किसा की लाश नहीं गिरा सकते है इसे काम रहना करके रास्ते में उड़ा के पुलिस को बता देंगे करेक्ट एक काम करता हूं भाई इसे मैं ले जाता हूं करेक्ट ए सिनू तू मेरे साथ डील कर या मैं तेरे साथ डील करो प्रॉफिट मेरा ही है इट्स फाइनल है मेरा टारगेट एक करोड़ का वह वाला पांच दूसरा वाला पांच इधर का पांच लिंगपा को मिला कर हुआ पीस लाक रुपया अभी मुझे असी लाक रुपया और कमानी का है मैं सबका एक फोटो लूँ तो मैं क्या पोस्ट दूँ लिस्ट में अभी भी लंबा सपर है जीत किया चलो निकल वहां से यहां रखकर तो जीत किया ज़रा सब्र रखेगा रख लोंगा तो ही 500 रुपय नहीं मिले मुझे और असी लाक कमाना है को जाकर बता वो दिल खोल कर देगा गुड़ा एडिया रुक्षा में जा क्या है अब बच्पन मेरे साथ भी ऐसा ही होता था जब कृष्णा के साथ अरे बाबुजी यहां से आईसटी बैंक से लोन लिया हुआ नारायन क अरे बाबुजी आपका बचा हुआ लोन माफ कर दिया यही कहने के लिए मैं आया था अब खुश हो ना शुक्रिया बेटा अब बोलो जाने मन तुम्हारे लिए एक सप्राइज है शादी से पले माँ बदने वाली हो क्या एई मेरे ममी बापा आये है अब वो किस लिए आय तो बेटा लड़के ने क्या कहा वो दस मिनिट में आ रहा है पापा तब तक कॉफी हो जाए उसी के साथ भी हैंगे बेटा ठीक है यह बताओ तुम तो अपना जॉब दुवाई में कंटिन्यू करने वाली हो लेकिन वो क्या करता है एजी इसने कहा ना कि वो लोन दिकवरी काम करता है। मेरे 10 क्रोड यादे ही या भूल गया? कोई प्राब्लम आया तो मुझे फोन करना डिस दो हुआ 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 है गलती करने वाला है याँ सिंदा नहीं बसता मैंने तुझे पहले ही बोला था फिर भी तूरे गलती की मेरे मुगा निवाला चीनने की घलती की तुने इसके साज आप तुझे क्या मिलेगे तु सोच भी नहीं सकता तुझे करना अप्री वाल कर दिया इतना साथा तब से धंदे में हूँ सीनू मैं हूँ सीनू मुझे एफोन करने दूरा भाए मौत के मूं में खड़ा है फिर भी गल्फ्रेंड याद आ रही है हाँ श्री सेलम भाई से बाद करके इस मेटर को सॉल्व कर देता हूँ एडिया मुझे क्यों नहीं आया ब हाँ आओ आओ डिसलवा बेश तारिक के रात को जॉय जॉहरी के यहाँ पे एक डाका पड़ा था पच्चिस कोड़ से जादा के गहनों की चोरी हुई थी वहां से चोरी किसने की वो तुमारे ही लोग थे हिस्सा चाहिए तुम्हें वो आदमी चाहिए बीच बाजार एंकाउंटर करके मुझे वो कहने लोटा ले तारिक क्या थी बेश तारिक तुम्हें से ले जाओ क्रिष्णा मेरा मौहा है जहां चाहिए वहां मिलेगा जिंदा दोंगा लाश लोगा भाई सीनों ने मुझे किड्नैप करके रखा है मुझे मारने की धंकी दे रहा है आप आके सेटल्मेंट कर दो ना तो यह मुझे छोड़ देगा प्लीज भारी, क्यू प्लीज बाचलो भाई मुझे बचलो , प्लीज भारी All भाई भाई спасибо को अब मैं इस्तेमाल करूँ अ हहहहह तू क्या समझत अहो यहां आकर तुझे बचा कर ले जाएगा। घलत फैमी है तुझे आपरो, आपटरा कहल कात्मुट कहल कात्मुट ज्याग क्रिश्मा अब हम निकलते हैं बेटा कुछ ती रॉन वेट करें वह ग्यारा बजी आने वाला था शाम के पांच बज गए बेटा देखो उसने दस मिनट का वादा किया और अब तक नहीं आया इससे पता चलता कि वह तुमारे वक्त और प्यार की कितनी कद्र करता है बजपन से लेकर आज तक तुम अपनी जित पूरी करती आई हो मन पसंद स्कूल, कॉलेज, जॉब और अब बोईफरेंट ये फैसला इतनी आसानी से मत लो बेटी याद रखो ये तुमारी पूरी जिंदगी का सवाल है थोड़ा सोच समझ कर फैसला लो तुम हमारी इकलौती बेटी हो और हम तुम्हारे माबाब है, जो कहेंगे तुम्हारे भले के लिए ही कहेंगे, तुम्हारा कभी भी पुरा नहीं चाहेंगे, अपना खयाल रखना बेटी ट्रेगर दबाते ही एक सकंड में तिरी सांस रोख जाएगी बाहर निकल गया तो तुझे कुट्टे की तरह नोच कर मार टालेंगे तेरा मरना तो कंफर्म है अब क्या करेगा तू आखिर पूरा मेटर क्या है जाना चाता हूँ फोन कट कर रहा है क्या हुआ फोन पर फोन किये जा रहा है कोई परिशानी है क्या एक घंटे में मेरे फॉरें बिजनस पार्टनर यहां पहुच रहे है फाइनल मिटिंग के लिए तुम्हारे उस क्रिश्णा के फोटो और सारे डिटेल्स मैच करेंगे साथ लेकर चलना है बुलाओ उसे सीनू उस लड़के को लेकर फरार हो गया सर क्या कहा तो जानता है ना कि आज हम करोडो का डील करने वाले थे और तु इतनी असानी से कह रहा है कि वो फरार हो गया किसी कामकर नहीं है तु सीनू उसे कहा लेकर गया है मालूम नहीं सर अब एतक कुछ भी पता नहीं चल भाय है गैंग पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स, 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 तुझेसे गदे पता नहीं क्यों भाईगिरी करते हैं। मैंने तुझे पहले ही समझा दिया था न, कि स्लिप मूड में रख अपनी गैंग को, फिर भी कहता है गैंग पॉलिटिक्स। अरे ये डील हमारे लिए कितनी जरूरी है, कितना रिस्क इन्वाल्वे तुझे पता नहीं था। पता तुथा सर लेकिन तुझे गलती कैसे हुई, कैसे हुई गलती। वो गया तो तू भी जाएगा। याद रख, मैं तुझे एक घंटे की मौलत देता हूँ। क्रिश्णा को मेरे सामने लाकर खाड़ा नहीं किया, तो दो हजार करोण का डिल कैंसल हो जाएगा, और मैं तेरी जान ले लूँगा। तू सिनु का पैर पकड़ेगा या नाक रगड़ेगा, यह मुझे नहीं पता। चाहे कुछ भी कर। एक घंटे के अंदर मुझे यहाँ क्रिश्णा चाहिए। सर जुकाकर क्या सोच रहा है, चल जा। एए सिनु यह बता तू चाहता क्या है, एए इधर आ, एए यह मेरा लड़का है, छोड़ दो इसे। तेरा पाल तो तुझे प्यारा है, मुझे नहीं। देख सिनु, अगर इसे कुछ करेगा, मतलम मुझे करेगा, रुख जा। यह, यह क्या कर रहा है। सूचता हूँ उसके जगद तुझे कुली मार दू, सारा लफड़ाई खत्म हो जाए। मर्डर किसी बात का हल नहीं, शुरुवात है। बातों से भी कुछ हल नहीं होता। सही ढंक से बात चीत हो, तो हल क्यों नहीं होता। रुख जा, रुख जा, रुख जा, रुख जा। टु क्यों ख़र होगा हाँ है। को आठ गे। धी दिया है तुझे गॉख जा, रुख जा, खोसु कर, बहु तेरा है, मिल ओकिना है। सुन किस्ता, तुझे एक होगा, गोली पैर में लगी है। टेंशन मतले है, वो निकल जाएगी, शांत हो जा, शांत हो जा इस से पहले कि दूसरी बुलेट इसे मौत की दीन सुला दे, मुझे गोवा हैंड ओवर कर दे गोवा हैंड ओवर कर बोलो शीरी सेलम डिसुजा, आज से मरने तक गोवा सीनू के नाम रहेगा एक बार उसको दे दिया तो, गोवा लाइफ लॉंग सीनू का होगा और एक बार सोचना मैंने कह दिया ना, ये फाइनल डिसीजन है फाइनल, फाइनल, फाइनल हाँ, ओके, हेई, आज के दिन से, गोवा का सारा बिजनेस सीनू का होगा खुश, दिल खुश क्रिष्णा, कुछ नहीं होगा चल मेरे साथ फास्ट टाइम तो अपने अलावा किसी और की फिकर कर रहा है कोई तगड़ा जोल है क्या? सोने का अंड़ा देने वाली मुर्गी को नहीं मारेंगे तभी वो अंड़ा देगी आज मैने इसकी जिंदगी बचाई है इसका फाइदा मुझे कभी न कभी जरूर मिलेगा ठैंक्स भाई, आपने या तो तो यह मुझे मार देता भाई, मेरी वज़े से गो आपके हाँ से चला गया मेरा यहां रहना ठीक नहीं है भाई मैं सब छोड़ कर दुबई चला जाता हूँ छोड़ कर जाने की बात के तो जान ले लूगा दस दिन और इंदजार कर तुझे जहां जाना है वहां मैं सेफली भेजूंगा तब तक तू अराम के सिवा मेरा कोई काम नहीं करेगा चला जा, गड़ी में बैठ हाई गाईज, हाई क्रिष्णा, how do you do? हाई, हलो खाम शिगनेक्षर पासपोर्ट का काम दियता हुआ क्या आने वाले पंदर दिनों में शेक हो जाएगा कैश कर ओके, थैंक्यू भाई, लोन लेने की बजाए हम ही इने पैसा दे रहे हैं बात मेरे कुछ समझ में नहीं आई रिष्वत बाहर बैठ ओके भाई सारा काम हो गया क्या अर जॉब इस दन येस, योर जॉब इस दन काम पूरा होने के बाद रास्ते के काटे को इसी तरह हटाना चाहिए तभी हमें कभी कोई छू नहीं पाएगा पूरा पैसा अंदर आ गया है, कोई सुबूत नहीं छोड़ेंगे अब आगे से जब भी तुझे मुझसे बात करनी हो तब मेरे प्राइवेट नंबर पर ही कॉल करना पूलीस वाले फोन टैप करेंगे या वो हमें पकड़ लेंगे इसलिए नहीं सर बड़े भाईयों से बचने के लिए मैं समझ गया सर उस बकरे का इस पर जड़ा ख्याल लखना जब तक आपका ये काम पूरा नहीं हो जाता उस बकरे को सही सलामत रखने की गरेंटी मेरी पारो क्या हुआ तुझे कल मुस्करहाट मिली थी और आज आसू मिले है बात में मलती हूँ पारो रुको मेरा फोन क्यों नहीं उठा थी मुझपे क्या गुजरी पता है उस सिनों ने मुझे गोली मार के जखमी कर दिया था मेरी गलती नहीं है समझने की कोशिश करो फिर भी चाहो तो दो थपड लगा दो हों ऑब कोई नहीं चाल चल रहे हो मेरे साथ चलोगी तो सारा मेंटर समझ में आजाएगा तुम्हें मैं नहीं जानती तुम्हारे सथ नहीं आउंगी तुम्हे नहीं जानती चलो यहांस जब फुटो बेब्यू डॉन फिया, I am here. अब ये नया नॉंसेंस कौन है? नॉंसेंस कौन है? चीफ नियॉरोलोजिस्ट हूँ है. नर्स पकड़ कर दबोज दिया, तो सारा नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाएगा. तु नियॉरोलोजिस्ट है, तो ये चक्कू है. अगर मैं चाहूँ तो तेरे ही अस्पताल वाले तेरे ही सुसाइड केस का सर्टिफिकेट दे देंगे. बोल चखना है मजा तुझे? आएगा हमारे बीच में? पूल डॉन ब्रो. आप हमारी बेबी से मिलिये, मैं अंदर अपना काम करता हूँ. ए बेबी, नर्स! तुम सच में मुझसे महबत करते हो? हाँ, तो. तो फिर मेरे साथ आज वाद दस बजे दुबई जाने की तयारी करो. इतनी जल्दी ये सब कैसे हो सकता? तो फिर गल शाम को चले? परसो मॉनिंग? दो दिन बात भी जा सकते हैं. इतनी जल्दी मुम्किन नहीं है पारो. जब हम मिले थे, तब क्यों नहीं बताया था कि ये मुम्किन होगा या नहीं? जब प्यार करते हैं, तो नामुम्किन को भी मुम्किन बराना पड़ता है. रहने दो, तुम से नहीं होगा. आपको जो कहा था, वो ला रहे हो, ना? क्या ला रहा हूँ? मुझे होटिल का मस्त खाना चाहिए. कल पतारू, तु जानती हो माचाहिए लाव यू. तो एक काम कर उस प्यार से अपना पेट भर ले, मैं नहीं आ रहा हूँ. प्यार से सब का पेट कैसे भरेगा? तु कुछ जुगाट कहले ले ला? बच्चो को भूल के क्या? उन्हें फ्राइड राइस खिला? रात को बहुत हेवी हो जाएगा. शिकन खिला दे है? अज या आज मंगलवार है, पाप चड़ाओगे क्या? एक काम कर, जो भी घर में वो बना के खिला दे. रोज तो घर का खाना खाते हैं. आ तो? कभी तो अलग खिलाओ. इटले संबल लाओं? हर बार तुम यहीं क्यों लेकर आते हो? है, दो मिनिट में मैगी बन जाती है, बना ले. मैगी आजकल मिलता कहा है? अब तो क्या पत्चे के चाल लगी? मैं जो खोँगी, वो तुम ले आओगे क्या? यह मेरी बीवी ऐसी है, यह दुनिया के सारी बीवी ऐसी होती है? ए, ए, सब! पारो, मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ. अचानक तुम्हारा दिल कैसे बदल गया? ए, इतना बड़ा पत्तर कहां से आगे है? ए, खड़ी-खड़ी नहीं तिक्टी क्या! अरे ज़ग खड़े-खड़े ठोक रहा है! अफिसर, हैंतरबाज ओट्रो यूनियन प्रेजिडेंट घमेश रिपोर्टिंग सार्थ! ए, इधरा! आगे! आगे या! लगता है, तू भी मेरी तरह गम के साकर में डूब है, इसके बिना तू भी नहीं जीए सकता न, ऐसे घुट-घुट के जीने में क्या मसा है, इससे चा मर जाना बेदर है, हम चाहिए जो कर ले, हमारी किसमत में दुखी लिखा है, मेरे को देख, क्या हो गई है मेरी बोलना, हमें कम देने वालों की वज़े से हम सब कुछ गवा देते हैं, क्या बात कर रहा है, मैं पिना पैसे के इसको लेकर आँ, पोकेट की चीज बार बार नहीं मिलेगी भाए, आज तू लखी है रहे, जो एक बार लव करता है, उसकी पूरी लाइफ नशा बन जाती है, वो खुश होनेगा, नाटक तो करता है, लेकन खुश कभी नहीं हो बादा, ये, बोतल हाथ में रहेगी, तो इमोशनल कर देगी मैं इस से जल्दी, क्या तब करता है, अबे, मैं लावर की बात करो, और तू अपने कोटर की बात कर रहा है, जाले, जाले, तुले मुझा बा रही है, बड़े फ्रस्टरेशर में मिली है, नाम क्या है, और कोई इसे नाम को पूष्ट है, कत्री ना कैफ, ये कत्री ना कैफ रही है, आफिसर, ये काटले वाला जाइप है, स्वीट अजल्ट का पफेक का बड़ेशन, चल, क्या देगा, तेरी लाइफ सेट कर दूगा, अगर प्यार दिया तो ही काफी है अरे वावावाव आज रात को हम तो स्वादी करेंगे पंडित को बुला है अरे माव ले मरे पेड़ी शादी अपोसर यह इस नहीं मिक्सर है इसके जाल ममर पसदा मिनने जेक्टर में फूपतर रहे जाओगे उतर बाब प्रे बिल्कुल सन्ना टाल सुहानी राथ यहां क्यों लाया है राजा अभी बताता हूं पताता हूं यह चाल बाब निकाल तो ठोकर मारेगी तो मेरे को दूसरा अप्शन नहीं मिलेगा देख इसको लगती है कि नहीं मल्ली का की तरह हसी ना तुम हो बड़े नौटी और मैं हूं हौटी इस फिगर को देख कर किसी का दिमाग खराब नहीं होगा क्या इसका नाम जानती हो जाने मन नाम क्या है तेरा कात्रीना कैफ सिस्टर आप महम्मद कैफ और इस वर्थ मेरी वाइफ क्या हुआ जाने मैं कुछ हो रहा है कमफोर्टेबल हो ना अब तुम्हें इसकी क्या जूरत है हम शादी करने वाले ना लवर हुत्वा ऐसी फॉल कोपरेशन देख के सीको कुछ क typically ॐ चले गई है और घर की खिटिंगी विद्ध बबंगर भी उस लटकी में अइसा क्या रखा है उससे जयादा क्यूबसुरत में माना तो खूबसुरत है और मैं भी जान गde आण क्या हो गया तुम्हें उसके सामने मेरी करीबाने से शर्मा रहे हो अरे यह मिक्सर आफिसर बाद पड़ी मिस्टेक कर रहे हैं तुम मुझे पर यकिन नियो रहा ना तो इसके प्राफ पाल के क्लो भालू जैसे अफिसर आपकी प्रब्लम मुझे सों में आगे मुझे वन सेकेंड का टाइम दो सिस्टर आइव डोंट टाच यू प्लीज काम दिस इस यौर मार्क दिस लेस सेम सिस्टर यह जबर्दस्ती कुस्सा दिखा रहा यह तुम्हारे प्यार की तरप है एम आई करेक्ट प्रोशीड और अनर तुम लोग कंप्रबाइस करके एक दूसरे से घुल में जाओ और इस डूएल सिब को मैं अपने साथ ले जाए जो हमता है प्यारे इस लड़की की वजह से मेरी से शाधी टूट गई है तो आप तू करेगा क्या अरे तो चलने मेरे सा यारो तो मेरे को कंदे में बोश डालरी तुब बैट याए से निकल चल कुछ हुआ तो नहीं ना अरे उपर वला अपने साथ है और अगर होगा तो भी देखा जाएगा इसी बात का इसी बात का मुझे हमेशा डर रहता है पहले मेरे मॉम डैट नहीं चाहते थी कि मैं दुबई जाओ लेकिन अब वो मुझे जबरतस्ती भेज रहे हैं मेरी लाइ अभी जो तुमने कहा वो कल सुबे तक याद रहेगा ना याद नहीं रहा तो याद रखने के लिए याद दिलाना पड़ेगा इरादा क्या है इरादा तो यही है जो पहले किया तो हमीशा यही सोचते हो मौका मिला नहीं कि फाइदा उठाते हो चलो हटो जब देखो तो परारो माइह घुड़े मारनिंग मेलै लाइव को बनाने के लिए मैं गभन गो या ऑगो गँव कि अरई है कि का कि पार्वथी इश्क रूग दिल में पाला एके तुछ को मेरा मन दोला ए पार्वथी तेरी आखोने मुझे मार जाला क्या हुआ मुझे को थम पहले कितना भोला दिल्दे होश्र कें पहाणी इतने गाभे चैनी बढ़ाँ समझ जग चाहिए गिर ना जाले युद्वार बोडिके आपने खाला प्यार का बनाओ मैं किल्ला प्यार का बनाओ मैं किल्ला दूला गेकर रखकर जिल्ला दूला गेकर रखकर जिल्ला पार्वथी तेरी आखोने मुझे मार जाला प्यार हुआ मुझे को आमे तहले कितना भोला क्यात की यार कि और इंधी को आख अले मुझे का झाला ना भीके आखोने मुझे आखे जिए खा खा जिल्ला बगिन था की यार जा Portugal सकतितके आखो आखोने शिकर आख़ंशБवसsis अथिसे आखोने मिंसों आखोने म। अग देरे लिए है जीना नहीं जीना तेरे बीना ये प्यार है एलम जिष प्यार है प्यार काबनाँ मैंकिला ओडार काबनाँ मैंकिला तूला केका रट्पर प्याँ जाँ तोला गेक्ता रप्पर गेल्ला कुछा के हाँ ताइक्ता राणि judges ? करे कांपिन पुझे जुरा लोगा कातई ज्मेहीं हुआ मेनी लिकसी है का छाही का है मैं … प्यार पुजत पार्टी तेरा इंतिजार कर रही है, जा हलो डिसिलवा, सी आई डिसिलवा तेरा नाम सुनकर घबरा जाओंगा, इतना डर्पोक इंसान नहीं हो मैं वैसे भी मेरा एरिया बदल गया मुझे तेरी घबराट की नहीं, तेरे साथ की जरुवत है सीनु जो भी काम करता है, उसकी कोई ना कोई क्यमत होती है प्राइस सुन करतो तो खुद भी हिल जाएगा ज्री साइलम दो हजार करोड का इल लीकल ट्रांजक्शन कर रहा है, मुझे उसकी पूरी इंफरमेशन चाहिए पूरी मतलब पूरी कैसे करना दो तू समझे अपने धंदे में कितना भी बिजी हो जाओ लेकिन तुझे नहीं भोल सकता क्रिष्णा उस गैंग में क्रिष्णा नाम का एक लड़का है, उसे उठा लो, काम हो जाएगा जरा प्यार से इंटोरीगेट करना और इससे आपका भी काम हो जाएगा बहुत बढ़िया सुरी सर तुम्हारा प्लैन क्या है? उसकी गैंग में एक आद्मी है जिसे हम महरा बना सकते हैं सर उसका नाम है क्रिष्ण अम उसे उठा लेंगे श्री सेलम को कानो कान ख़बर भी नहीं होगे और हम उसे सारी इंफर्मिशन उगलवा लेंगे प्लैन इंट्रेस्टिंग लग रहा है इस सोच को डिलीट करने से पहले मुझे जरा सोचने दो एए इन दो उगलियों में से एक को छो एक है गन शॉट और दूसरा है करिंट शॉक प्लैन में कोई गडबर हुई तो दोनों हो सकता है इसी वक्त काम पे लग जो जाओ एए सारी सार कहां गई होगी है होस्पिटल में ढूंडा तो कही नजर नहीं आई फोन किया तो उठा भी नहीं रही है हलो डिसिलवा सी आई डिसिलवा सर जब अपना कोई लापता होता है तो पुलीस कंप्लेंट करनी चाहिए यह नहीं पता तुम्हें क्या पुलीस स्टेशन आ जाओ अब यहां यह सर पारो क्रिश्ण क्या बात है पारो मुझे यहां क्यों लाए हैं पता नहीं सिर्फ बैठा कर रखा है सर क्यों वे दो गंटे तेरी माशू का क्या गाइब हो गई तुझे इतनी टेंशन हो गई हमेशा के लिए गाइब हो गई तो ऐसा नहीं होगा सर क्या ऐसा ना हूँ उसके लिए क्या करना पड़ेगा सर तो जो मैं कहता हूँ वो कर त्रीसलम रोज किस कि से भिलता है वो किस कि से बात करता है और वो क्या प्लैन बना रहा है यह सारी ख़वर तू मुझे देगा तो सब सही रहेगा कोई प्रबलम है पंट एंफॉर्मर बोलग मुझे मार देंगा सर तेरी माशू का की जान प्यारी नहीं है क्या ठीक है सर यह ना समझदारी की बात जो मैंने कहा वो तू करता रहा तो तुझे उसके पूरी कीमत में मिलेगी वरना कहीं से हाथ ना धोना पड़े जा किया कि कुछ नहीं घब रहो मत अट जाओ रास्ते से शेर आ रहा है वान, दू, स्री, फोर मजाग नहीं समझते जा बेटा आशकर, आउट ए लॉलिपप, पीदा रहा क्या है सर, आप भी ना बुलाय कैसे आगए तुझे हिम्मत के ज़रत पड़ेगे तो मुझे बिलाने के ज़रत नहीं पड़ते मैं हाजिर हो जाओगा आए ब्लीज, बैठिये ब्लीज, थैंकि, थैंकि बेरी मच तेरी किमत का ओड़ी की नहीं, तु मेरे लाकुस के उड़ा रहा है मेरे लग्जी लाइफ जिया, टैक्सी ट्रैवल के मीटर की जगा हदर हो देता है तुझी से इसका मिर जादा अब है शूट बूट कोट यहां तुयाश करता है वहां तु किराए पे रहता था तु किराए वहां अपने भाई की कमाई पर मैं अपने बाप का इकलोता संतान हूँ, हम लोग जुड़ूआ नहीं है मैं तेरे बाप का बेटा नहीं हो तो क्या हुआ, लेकिन हम लोग जुड़ूआ जरूर है अपने इमोशनल दिल को साइड मेरा कड़क एक्सप्रेशन दिखा क्या कैसे कैसे आखों से करंट टिकलना चाहिए, रफ्तार बुलेट के बोली चाहिए, होसला अफ़ान को छूने का होना चाहिए अगर तुस्से नहीं होगा तो मैं किस काम का, ओके मुझे में हिम्मत आ गए है, तुम्हारा रोल खतम तु मेरे अंदर आ जा एए, कौन है तू? अमरिका का एकलाउता फॉलाद हूँ, इस देश के लिए भी मैं वही हूँ हूँ वाँ भाई, तुम्हारे तो तेवारी बदल गए इसने बदलावा के बाद भी नहीं से, लाकर था, जाकर था, ट्राइबर था, लेकिन अस्ताब बदल क्या है तेरे पुरे वक्त में मेरा घर छिनने वाला तेरा वह भाई कहा है? अंदर है एक एक दिन का किराएं, मैं उस्ते वसुल करूंगा और Son कुली पुली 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 चाथ कुल प्रेक लगा प्रेक लगा तो ओर साभ यहां कैसे आना हुआ तेरी बेटी से शाधी करने आयों करवाएगा एक काट डालूंगा तूने क्या मुझे मुझे मुर्गी समझ रखा है तू भेडिया है मैं शेर हूँ रिटन फ्रम अमेरिका अरे थोड़ी इजट तो करो यार भी क बिल्ली अब शेर बनकर लटा है चलो अब बेल्डी काली करो गेट आउट और नहीं किया तो नहीं करेगा नहीं करेगा और तू क्या तू तुझे मारना मेरे लिए बाल उखाने जैसा है बहुत ज्यादा बोल आए तुम लोग का नाम निशान मिटाने अगर अपनी मुची मेरे बाजू से क्या गुजरा बुलेट जो निशान बाजी का एक सेंपल था रहे दुबारा बोलेगा तो सीजा सीने में उसेगा मुझे कांट्रोल कर जक्कन बंद वह बाद में पहले बाउस से मिल ले प्लीज सर घर खाली कर दो ना सर हमेशा गन दिखाते हैं और मैं मेरे पास और कोई आप्शन निया सर प्लीज सर आपको मंदिर ने बठा के आरती उतारूंगा सर घर खाली कर दो सर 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 प्लीज सर मैं आपके बच्चे जर्सा हूं थोड़ी तो तरह स्खाऊ सर मैं से शौक ने बालता है एक्स्कूज मीं जस्ट इमनेट अरे कॉन भाई मेरे दोस्त के पास मुझे चाकू मिल गया है अब आंधी आये तूफान आये मैं नहीं टरने वाला तुम्हार रूपर जिंदेगे में कभी कबार तो समझोता करना पड़ता है आप खुद को सही से पहचान नहीं तुम मुझे पहचान गए मैं क्या चीज हूं हिम्मत से काम लीजे अकल से काम लीजे मैं ना सामझ हूं किया तुम्हें अपना बंगलो वापस चाहिए कि नहीं तो अपने इस दोस्त पर भरोसा करो ये मेरे घर पे कबजा करके आश कर रहा है चला गया तो और तकलीफ मेरी जिंदगी खराब तुम फीस कितना लोगे आप से क्या पैस नेक्स्ट विक मेरी रिटन फ्लाइट है मेरे जाने तक मैं यहां रह सकता हूं क्या हूं क्या हूं क्या कर रहे हूं एक हाउस ओनर के इतनी फैसलिटिन दे सकते है रहो जल्बी उपर आओ अब ओही सेफ रहोगे ए दूसरों को पैर में गिरगड़ाने वाला कैसा मर्दर है तुझे जो करना है कर मुझे मेरा घर मिलेगा तुम मुझे में समाज आएगा तो हो जाएगा तीन बहीने बाद मैं बनूगा सी एम और तू मिनिस्पल्टी में ची ची मेरी मिनिस्ट्री में तू मिनिस्पल कॉर्परेशन का हेड बनेगा थैंक्स सर थैंक्स की जरूरत नहीं लगता है तेरी समझ में बात अभी तक नहीं आई हमारे पूरी डील एक ही इंसान पर निर्भारा है जो पासा पलट सकता है तेरा वो क्रिष्णा हम उसके साथ भी वही करेंगे यूज एंट्रो काम खत्म होते ही शम्शान पहुचा देंगे समझा की नहीं सबज किया अश्ट्र पारो माइग गुड़ डे कॉम्रेटुलेश तुम्हें भी डुबाई वीजा फॉर टैन येर्स मेरा जॉब वीजा है और तुम्हारा विजिट वीजा शादी के बाद तुम्हें भी पर्मनेंट फीजा मिल जाएगा 25th morning, 7 o'clock की व्लाइट है एक मिनिटा एक फोन आया एक फोन आया एक फोन आप तो सुन आधे घंटी के अंदर मुझे श्री सालम का फोन चाहिए सर इडिस इंपॉसिबल सर वो फोन हमेश अपने साथ में ही रखते हैं सर हाथ भी लगा दिया तो मारा जाओंगा जरा लेफ्ट साइड में देख तुने वो नहीं किया जो हम चाहते हैं तो तेरी माशुका का वहीं काम तमाम हो जाएगा अगर मैंने यहां एक बटन तबा दिया तो वहां ट्रेगर तब जाएगा जो कहा वो कार कोई चाइस नहीं है आदा घंटे में मुझे फोन चाहिए लाता हूं सर क्या दोस्त तुम्हारा क्या होगा इसी बरे में सोच रहा था तुम्हारी सिर्फ पांच जार उपय के लिए तुम इतना टेंसन ले रहे हो तुम्हारी सिंसरेटी देख्के मैं खुश के गुफा में भेज रहे हूं इसी प्लान को हम रिवर्स करेंगे तुम जाकर फोन बाहर लियाओ मैं मैंनेज करता हूं सर आप कितना महान सोचते हैं अच्छा बात यह कि अगली बात अच्छे थे समझगे अब तू अंदर आजा किसे बात कर रहे थी से अपने दोस्ते बात कर रहा था तुमने बोला ना यह तुम करेक्ट है किसी तरह मैं उसे मैनेज कर लोगा अब चलो भी अमेरिका की तरह है यहां पर भी मैनेज कर लोगे अब चलो भी अगर तुमने ऐसा का है तो जरूर होगा चलो देखते हैं हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है मेरा फोन का है चैल पाज़ीवट पर कदे है तु सारे संसार को गुमाने की ताकत रखता है और एक छोटे से फोन को भी समाल के नहीं रहें रहें जबान को लगां दे अरे का है का लगां गोडा समझा अज तो मैं सब कुछ फानेल करके ही जाओंगा किसमें हिमत है जो मेरे सामना कर सके कमान यह भाई के साथ कॉमेडी कर रहा है क्या है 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 अज ज़िए प्लीज श्रीश आलम ने किसी खास काम के लिए किसी और को तो कहीं नहीं बेजा ना है नहीं सर कि तो ने वैसे किया कैसे अंकल तोड़ दू क्या नहीं बहुत कॉस्मिये अब नहीं निशाने से मक्खी भी नहीं बसकती है है श्रीश आलम क्यों किसी में चुपा है जान बचानी है तो घर छोड़ दे नहीं छोड़ेगा तो कसम खाके कहता हूं तू मरेगा सर से लेकर पैर तक छेद कर दूँगा टेमपल देगेगा क्या है श्केट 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 है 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 मारो इसे जल्दी कीजिए ना प्लीज मैं जो बोलता हूं वह चुपचाप करता जा मुझे आउडर मत दे दन छोड़ना मार भाई घर इसका है अजर इसने कंप्लेंट देदी तो बिकार पंगा हो जाएगा मेरे खेल से हो समझ के लागा बस बहुत हो गया जाने तो इसे ए चल जा याद रखना तुम लोग उपर वाला तुम्हें माफ नहीं करेगा उसकी लाटी में आवाज नहीं क्रिष्णा ज़रा फोन देना हुआ हाँ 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 अरे मेरा फोन तो इधर ही था मुझे दिखा ही नहीं है उससे मैनेज कहने के लिए कहा था मैं तो कुछ औरी कर भाई था अब क्या होगा कौन जाने एश्वार मेरी हाला देखके तो खुश है ना मेरा फफामेंस देखा नहीं इन फिक पर था उन्नों कोने इतना हुआ पिर दियरे वाँ वाँ वा क्या बात है यह पैक फिलो दरुद उतर जागा और उने मारा गम नहीं वो शिरी सेलम के थपड़ का जबाब देना है बस उससे मेरे उगो का हड्या है उस टैनन को बताना पड़ेगा है कि घर का मालिक कार है तर लग रहा है तुम क्यो रहे हो मैं हूना कूल कम आण टेक दिस 30 ml जोश में आजाओ क्या कर रहा है सर पहले पी तो लो फ्रेंट्स लोड मुझे पूरा याकीन मिल जाएगा है एए एंग यह ऐह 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 तो हो अप अमरीका के पाहले हो नाना छी हां आपका टोकर नंबर मिला है टोकर नमबर मुझे पास नहीं बुलाएंगे ओके एड्रस पता है क्या जी हाँ पता है कैसी आओगी तुम्हें प्रचान को कैसे मैं फ्रॉक पहन कराऊंगी फ्रॉक पहन के हाँ मेरा बजपन का फ्रॉक अब फिट हो रहा है तो मैं आ जाओं तुम्हें साड़ी में देखा इसलिए तुम पर लट्टू हो गया था अब क्या फ्रॉक फ्रॉक कर रही हो माफ कर दीजी मुझे लगा अमरिका वालों को फ्रॉक पसंद है अरे बापरे बातें तो खतरनाक करती हो कब आ रही है तुम्हें बस अभी आई मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूं और यार अब तो चल्दी आजांग reactions का रहा है तुम्हेक हा रहां तुम्हे तुम्हें अहारे थे यह कर रहा है तू है जो काम देता हुग तुस्के होता नहीं और जालतु के कामों में तरह बहुत पनल लगता है ना इस पूरे घर को तुझे दुछनों के हाथ से छुडाना है और यह तु दोती पकड़ के नाच रहा है वहाँ को जाएगा पाव जाता हुग उसे बट बड़ी कर्फियों हो ग है तुम तो बिलकुल औरतों की तरह है बहुत दिखा है यह मिर्ची बहुत दिखी है अगली बार अगर तुमने औरतों की तरह बहाना किया तो यह सारी एक साथ खिला दूंगा तुम सर जाओ है सब सलीट सब्सक्राइब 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 के दिखने कमरे में और मैं फिला भी लॉब्य में हूँ सर वह गाड़ी लेके कहीं निकल चुका है और तुम लबी में खड़ा हुआ है किसी काम करें किसी काम करें प्लेवा को अटर्व कि अधिस्यव कि ट्रुव गाड़ी में जा रहा है सब्सक्राइब सामने एक पुलिस जीव दिख रही है है दिख रही है सरुक्चा फोन को स्पीकर में डाल अभी डालता हूं सरु निकल निकल मुझे जाना है फॉलो कर शी सलम की गाड़ी को फॉलो कर अगरे नहीं सर नहीं दिखाए नहीं दे रहा है राइट वेचा राइट वेचा वेचा उके साथ नहीं दिखाए दे तुझे तुझे नहीं सर नहीं दिखाए दे रही हमोड़ा हूँ जल्क Okay अट और मुझें से धाओ का नई सर अभी बढ़ी वे उगले दिखाए दे रहा हूँ फ़स को डने दिखाए देन कर किर कश़़ब एक शुझे अिisión का त कर कर कव अचिप पुलिस का साद्ड सॉध कर पर दे, यहां से फॉलो का, फॉलो, ओके, ओके चलाता रहा है, चलाता रहा है इस्टेंस में टेन का, फीगे सार से यहां से घुजरने माथ से सीचीवी कामरा है, वह वह से एरिया माँ कहीं भी नहीं है सार तो उसे हराल में ट्रेस करना है, आज शिष करो, मोबाई सिंगलेट ट्रैक करो, वह आज सानी से मिल जाएगा सब्सक्राइब कर देंगे ना तो हार्ट अटेक आके में मर जाओंगा ऐसा मत कीजिए सर वाट्साइब ओपन कर अब आया हाट अटेक पहरों को कुछ मत करना सर प्लीज अब बता तू जो कर रहा है वो मेरे ले कर रहा है खुद के लिए मेरे खुद के लिए सर अब जो कहो कि वो करूंगा शी सालम कहा जा रहा है किस से मिल रहा है उसका फोटो बेज मुझे वो क्या बात कर रहा है वो रिकार्ड कर नेर गाम अगर पूरा नहीं क्या तो तूजे तरी में वर आपने एक पियाद राखना जी सार छाल डी जाद योड़ी जाए नीज़क टूंगा तो भूखरो तो इसी कीबत प्याज मत करणा नहीं को रूँगा सर, गोगओ वहलो स्पीदफ एक सेरिन आप बड़कशन आप श्पीद चालाओ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो का हुंत अला मोम अधाख नर्यां जाख़िष्ट दाख़ ख।ष्ट औरो अरुचो का घ्रेय्ट यह झाल दिल्क कर दो दो कि नो डम्न झेल यहते और आख़ आख़ इकаются कर स्कामरा ? वोगा इस दिन दील होगी तो नी तुमसे मिलने आएका रुम्हे हमारी कमिट्मेंट में सना विलकुल बाइ बाइ करता है में श्री सालम्स कार आच मिनिट में डीटियस नहीं बैजी तू गल्ट्रेंड को उपर पहुच आगा चकरी कोर्ट्स नोट करो वाल यह सर 616-COMB 43216 यह कोड किसका पता है आपता है एक और कोड मर 2578023 एक और कोड ले लो एक नाइन शिक्स वन आपता है यह जए खक्षार्ट आपकोजार्ट वाइन वतान यह एक्षाईन युट्स कर कफ़ वियुट्स वाल इसे बवायक प्रलश आपकोड़ स्कुण बाल बाल बच्छ गई बाल बच्छ गई बता क्या मिला है शिरी सेल में सीक्रेट कोड कीसी को बता रहा था तुझ पर येकिन करके इसे छोड़ दू छोड़ दा होगा मैं सच कह रहा हूं ये ओरीजनल कोड है यकिन नहीं है तो चेक कर लो चिल्ला क्यो रहा है इसे इतना तोड़ों कि बोल ना भूल जाए श्रदार सिक्ट राइब राइब ना भूल जाए ये नेवी का कोड है सर मैं चंदर्शेखर को को ट्रांसफर करता हूं आप लाइन पे रहें सर ये रुख जाओ रुख जाओ जंदर्शेखर दो मिनट सर अभी चेक करता हूं ओके सर ये कोलंबिया का बनावा शीप है दो हफ्ते पहले ये इंडोनेशा के लिए निकल चुका है और इस वक्त आधे रास्ते में कर दो और एक कोड चेक करो मरण 2587823 ये कंटेनर का नंबर है सर और एक कोड ओन पोडि के अंदर एक लॉकर ये नाइज़न इया कंटेनर के अंदर एक लॉकर के लॉकर है सर उसे कोलने लेकल पासवर चाहिए मतलब कोलंबिया से इंडोनीशा होकर आ रहा है तो कंटेनर इंडिया के लिए भीजा गया है सर शीप गुवा की तरफ बढ़ रहा है और हिंदुस्तान की सीमा में आने से पहले कंटेनर को इंडियान शीप में शिफ्ट किया जा रहा है इसका मतलब ये डील गुवा में होने वाली है शंद शेखर, मुझे उस कंटेनर की डीटेल चाहिए उसे किस ने भेजा है और उसे कौन रिसीव करने वाला है सब कुछ सरे खास इंफॉर्मेशन क्लिक हो रहा है एक मिनट कर समय दीजे, मैं भी देखता हूँ ये बात किसी को नहीं पता कि उस कंटेनर में क्या है और ये कंटेनर किस ने भेजा है पर इतना पता है कि आने वाली 25 तारिक को ये डील होने वाली है अब गुवा जाकर तू ये सारी जानकारी हमारे लिए कठा करके लाएगा सुन क्रिष्णा को गुवा भेज दिया बस भेज रहा हूं सर ठीक है वो सकता है पुलिस तक भी खाबर पहुंच जाए इसलिए तू हर तरह से चोकनना रहना ठीक है सर गुवा हरवर में मैंने सब कुछ मैनेज कर दिया है जी सर चक्री और मेरे बाकी के लोग वहीं पर होंगे सर लोकर खुलते वक्स जरा सावधानी बरतना और मुस्से कब मिलेगा आप कहा हैं सर अरे आल्रेडी गोवा आ चुका हूं पेवकूफ सुन क्रिष्णा एक काम कर तू अभी गोवा के लिए निकल जा तेरे थम इंप्रेशन से ही वो लॉकर खुलेगा मेरा मतलब हमारे बैंक का काम हो पाएगा अरे हां तू दुबई जाना चाहता है ना काम होने के बाद चक्री तुझे फ्लाइड का टिकेट दे देगा और फ हम रख ले इस बीच में सीनु ने जो नाटक किया है मैं उसे नहीं बोला सकता अहसान चुकाने का समय आ गया है होसला बुलंद शिकार निशाने पर डरना मत सीनु खतब मेरे गोवा को तू आपस दिलाएगा चल जा बेटा रूट बदला या प्लाइन बदला तो कोई रहम नहीं वही करना जो हमेशा करते हैं करते हैं खेल खत्म दुकान बन गंज निकाल रहे के बुलेट से फेलकम करना है यह सर, मैं गुवा के लिए निकल चुका हूँ पहुंसते ही मुझे फोन करो ओके सर, अगर किसी तरह की मदद की जरुद हो, तो मुझे फोन करो, ओके? निकल भी पूसे व्र करना है यह दो . भाई ने हमें बैंक जाने के लिए खड़ाखाना? अरबर के वागे? यह सकता हूँ क्रिष्णा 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 वो रहा हमारा पहें क्रिष्णा वो सब्सक्राइब एंपलेशन अगया सेनौ ए अच्चु इसके अंदर के लॉकर को खोड़ने के लिए भी हमें कृष्णा की जुरॉप पड़ेगी ए अच्चु आएब चट पताईब और्ड़रु की जुरॉप इस फिर्नाश आएफ़ेगी झालक ऑज़र्डरु स्वालों उपड़रु आई तुम दोनों मिल चुके हो तेरे साफ था इक आप श्री शाला प्रफ्रबीन नल देखलने वाले मढ़ट अमधा थूदी चाहिए मतलब तुम दोनों? एक साथ है! मैने ही प्लाइन बढाया! यह सीनों मेरा ही जोडितार है! वेजन फुरे हो गए! वेजन फुरे हो जाएगा तुम मजे मार देगा तो किष्णन अराम से फरार हो जाएगा! तुझे आदा हिस्सा देने के लिए तैयार हूँ! पहले जाकर उसे पकड़! तुझे इस दिन का कब से इंतेजार था? तुने उनलों को बुलाया क्या? डिरि लंका से भागा आए भाईया! अच्छी बाते, आने दे, आने दे! उस कंटेनर को कबल कर! अन्दर जाओ! तुझे जाओ! पीञ़ी पीज़े! पीजहेर! आने दे, आने दे! अन्दर लाँ! अबे अन्दर लाँ! खुचे आजलिए भिएभवी कुझे अभी हौ तरोस मै कि दूब्ल क्रोच कए, माल भी हाद्सेल निकल जाएगा कि दूब्ल क्रोच गर्णिपल एख माल भीद चल झाल राएगा पारो माइ गुटे, यहाँ जो कुछ भी चल रहा है, हमारे फ्यूचर के खुशी के लिए चल रहा है, है, यह कुछ समय रोमांस करने का, यहाँ दर्ब से जान जा रही है, चल्दी करो, वैसा का है, काम, की बनी, चल्दी, जल्दी, दोबई हावाला नूर, यह से महममस सेर त जल, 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 रिन, जल, जल, रिन, आ, बखलो उसे, पैसे लो, भशे, हमारे भीमाहे, सलो, आ लिए, सालो, हनए, सालो, हनुर। कि आउ हमारे बीचे आउ याउ आउ लेके जाए टी तो अबर दें को गज अजा आजा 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 ये कि अजसे मेरा में अजनल चेट अजनल का ये ये हैं अजनल शुक्त मैं आपके लाके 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 लाटे हैं और राटे हैं तकी प्रोड़inging जख्रौग्म जस्रौआ है जख्रौआ है फ्रौब प्रेफ जए intercept जए WOW जए एक झाल पूभी में पुझा आप किती स्हाओ माया है प्ल configure लोप किती स्पटन स्टन को अधिए गझए कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि वो कर दो पो कर दो हम उन्होंगाना नहां कि बाता है नो कि अब गणाया करिए तुने जब मुझेपसानी की सोची थी तभी मैंने प्लान बनान स्टाट कर दिया पूर्ट बंक लोन देगा मुझे मैं गैरेंटर हूँ अ now are a 02 जगा हज़ा il हज़ा क्रोटर अब दूध मुझे तभ ही उस बात का भी कि गोव में तुम्होरा illegal business है मैं भाग जाता तो तुम मुझे कहीं से भी ढून कर मार देता मैं हिम्मत से डटा रहा तुझे उखारने के लिए plan बनाया और इसमें मेरा साथ दिया सीनू ने तेरे लिए जो nonsense था वो मेरे लिए काम का बंदा बन दिया तुझे कोई तकलीफ है वो हमारे जरीए करोड़ो कमाते है और हमें चिंदी से सेलरी देते है क्या चाहिए पचास लग दिलवाओगे उससे भी दुगना दूँगा बोल मेरे लिए काम करेगा तो मजाग तो नहीं कर रहा हो भाई हमारे गैंग से अपने आपको अलग कर लो श्री सेलम के गोवा के बिजनिस को टेक ओवर करो मुझे अच्छे से पता था तू हर कीमत पर मुझे जिंदा रखता और तू तो तो तीन करोड रुपे के लिए कन्विंस हो गया फाइनल तीन करोड तीन करोड सुनके सीनू थोड़ा सा लडखडा रहा था इसलिए मैंने सिच्वेशन संभाला और चार बोतल उसकी सर में खोड़ दी उसके बाद दूसरी चाल दुबए जाना है दुबए जाना है ऐसा कहकर पारो ने दिमाग खराब कर दिया वीजा आते ही मैं दुबए चली जाओंगी हमारी शादी के बाद तुम्हें पर्मेनेंट वीजा मिल जाएगा दुबए गया तो पैसा जाएगा नहीं गया तो लव जाएगा और मुझे दोनों चाहिए थे इसलिए सीनु को छोड़कर मैंने अपना दूसरा स्टेप लिया बाद टाइम वेस्ट हो रहा है गोवा चाहिए और अगर वो नहीं माना न तो उसे मैं ही मार डालूगा क्या करना होगा भाई किड्नैप कर किसका मेरा बे मैंने खुद ही अपना किड्नैप करवा है तुने जब गोवा भीजा तब सारा प्लान वॉक आउट हो गया गोवा में तु क्या करता था उसकी मुझे पूरी जानकरी चाहिए थी वहां श्री सेलम का खास को ने इसका पता लगा और जैसे ही तुझे पता चल जाए तो दो-चार को लुड़का देना सीनु को मैंने फोटो भिजवा कर इंकॉईरी करवाई तु अपने ड्रक्स के बिजनिस का सारा ड्रक्स कोलम्भिया से मगाता ही इस बात का मुझे पता चला बराबर का हिस्सा देने का बादा करके पार्टी का इंदेजाम भी करवाया सीनु ने रिष्ट कुठा कर श्री लंका से बड़ी पार्टी बुलवाई मैंने तुझे मामूरी इंफर्मर समझा, तू तो शकुनी का भी बाप निकला, क्या करे बहुत दूर तक जो जाना था, बहुत जालबास है तू, बहुत शातिर आग्मी है, दोष्टों के रास्ते पर चलकर उने खतम किया तो पून्य, बेवजा किसी को मारा तो पाप, और कि करोड़ पती बनने के लिए आया था, तो दे देना चाहिए था, मैं इतना बड़ा शड़ी अंत्र तो नहीं रचता, अब जब तुम लोगों को मेरा प्लाइन पता चली किया है, तो तुम लोग की बताओ, इस खेल के खिलाड़ी तुम लोग हो, या मैं इसमें तुझे क्य मिला, दो सो करोड़ रुपए, तो हसार करोड़ का माल था वो, किसमत से ज्यादा कभी किसी को कुछ नहीं मिलता, दो सो करोड़ चाहिए था, तो मुझ से बाग दे देता तुझे, माल अब भी मेरे पास है, वो लोग खले ट्रग यहां से लेगे गए है, हम बेगोफ नहीं है, वो यहां से सॉब्डरिंग के सिफ डबे उठा करने के लिए, वो माल क्या है, ड्रग्स है भाई, जिन्दे की परबाद करने वाला सहर, तुने उस माल का क्लिया क्या, कंटेनर में है, यही है भाई, उतार, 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 सबसेट हो गया भाई, परो मैं गोड़ एए, पक्लो जी भूड़ परो मैं गुड़े कि यह सिनों यह नोट दुबए में दिखा दे 150 कुरूट रुपय मिल जाएगा बहुत मेहनत किया तुम इसे मेहनत कहते हो मेहनत करने की डेफिनेशन बदल गई है डालिंग मेहनत करके मालिक के सामने हाथ फैलाना मैंने नहीं सिखाया चीनना सिखाया आई गोई अच्छा है दुबए में जाके करेंगे क्या मैंनत करेंगे में भी साथ हो तो दुबिछल है प्रक्राइब